Hello friends, welcome back to our channel Balraj Trading Tech. So guys, आज के इस वीडियो में हम एनालिसिस करने वाले हैं nifty 50 का, nifty बैंक का कल के लिए। ओके, सो कल फ्राइडे है, आज का दिन काफ़ी ट्रेंडिंग रहा है। जैसे आप लोगों को पता ही है कि nifty ने, Banknifty ने आज दोनों साइड का मोमेंटम किया है, ठीक है। सो यहाँ पे अभी क्या हो रहा है, आज का जो कैंडल है वो फिर से नीचे आके फिर से ऊपर की साइड में मोमेंटम कर गया है। मतलब मार्केट उसी ट्रेंड को कंटिन्यू रखे जा रहा है जो उसको ऊपर की साइड में जाना है। ये जो हैमर कैंडल बनी है तो उसके साथ में ये वाला मोमेंट आज भी ये कंटिन्यू करने की ही कोशिश किया है। सो ये मार्केट एटीएच तक जाएगा भी, लेकिन ऐसा जाएगा ना तो इसमें एक ही साइड में ये पकड़ में आने देगा, एक ही साइड ये व्यू आने देगा। क्यों? क्योंकि इतना नीचे आएगा तो क्या लगेगा भाई कि यहाँ से इतना सपोर्ट लेवल के पास आएगा तो इत-, यहाँ से इतना कवर अप कर जाएगा फिर से ऊपर। वो एक्सपेक्टेड नहीं था कि nifty नीचे से 300 पॉइंट ऊपर की साइड में मूवमेंट कर दे, ये एक्सपेक्टेड नहीं था। लेकिन nifty ने फिर से वही किया, सपोर्ट किया एंड वहां से फिर से nifty पलट के अभी ऊपर की साइड में क्लोज किया हुआ है, ठीक है। लास्ट के हाफ आवर में पूरा मार्केट वन आवर में पूरा कवर अप करके चला गया। अभी इसने क्लोजिंग दिया है 22,400 के पास में। सो मार्केट जाना चाहता है ऊपर की साइड में ही, अपना जो प्रीवियस हाई है उसके पास में ही जाना चाहता है। 400 का जो लेवल है उसके पास में वो भी वो आ चुका है। 300 पहले टारगेट था, 300 के बाद चार, 400 का टारगेट था, 400 का टारगेट था, तो nifty 50 400 तक भी आ चुका है। अभी इसका वही मानना रहेगा कि ये क्या करना चाहता है, अपना जो आ, पहला हाई लगा हुआ है, ठीक है, प्रीवियस जो हाई लगा हुआ है उस तक ये जाने की कोशिश कर रहा है। ये वाला जो हाई है 22,783 का, इसके पास ये जा रहा है स्लो एंड स्टडी में। यहाँ पे स्लो एंड स्टडी में नहीं, काफ़ी तेज़ी में जा रहा है। नीचे आता है, यहाँ से रुक के अभी आज भी नीचे आया, नीचे आके फिर से अपना सपोर्ट के ऊपर एक, ये वाला एक सपोर्ट है, ये वाला एक तो सपोर्ट है, उसके ऊपर फिर से सपोर्ट बना के अभी वन वे ये ऊपर गया है। सो आज ऊपर गया है तो कल सस्टेन करना इंपॉर्टेंट है। आज थोड़ा मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, उसके बाद में बहुत अच्छा नीचे फॉल हुआ, बहुत अच्छा फॉल हुआ एंड उसके बाद में लास्ट के तीन कैंडल्स ने, ये वाला एक कैंडल, दूसरा, तीसरा, तीन कैंडल पंद्रह मिनट की तीन कैंडल सारा मोमेंट को भर के निकल गए ऊपर की साइड में। सो अभी वही कल ना बिल्कुल न्यूट्रल रहना पड़ेगा एंड ज़्यादातर चांसेस साइडवेज रहने के हो सकते हैं कल। कल मार्केट साइडवेज हो सकता है। क्यों? क्योंकि आज nifty 50 बहुत अच्छा मूव किया है, nifty बैंक भी अच्छा मूवमेंट किया है, sensex का कल एक्सपायरी है, तो sensex भी nifty की तरह मूवमेंट किया है, मतलब लगभग सबने काफ़ी अच्छा मोमेंटम किया है। सो एक दिन मार्केट ट्रेंडिंग रहता है तो अगला दिन मार्केट साइडवेज रहता है। सो इसमें एक ही चीज़ बेहतर रहेगा कि जो आज आपने बनाया है उसको सेव कर लो, वो सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा कल के दिन के लिए। नहीं तो फिर क्या करेगा मार्केट, हाँ कल अगर ओपनिंग के बाद दिखता है हमें मार्केट ट्रेंडिंग है, फिर भी ट्रेंडिंग रहता है, आज ट्रेंडिंग रहने के बावजूद कल अगर मार्केट ट्रेंडिंग रहता है तो वो बात अलग रहेगा कि चलो भाई अभी ट्रेंडिंग दिख रहा है फिर से, तो उसके ऊपर भरोसा कर सकते हैं। एंड प्राइस भी इसने क्रिएट किया है, जैसे आज बियरिश प्राइस क्रिएट हो रहा था, वैसे अगर कोई कल bearish price bullish price create होता है तो उसके साथ हमें उसको भरोसा रखा जा सकता है।
अभी ये बाईस हज़ार चार सौ भी आ गया, twenty two thousand four hundred भी आ गया, मतलब इसको जाना है twenty two thousand seven hundred के पास में। लेकिन उसको जाने तक अगर ये तीन सौ पॉइंट का डीप मार के तीन सौ पॉइंट कवर अप करेगा तो यह नहीं चलेगा, ये चलेगा नहीं, मतलब हम लोगों को भरोसा नहीं आएगा फिर कि ये इतना कवर अप कर सकता है, ठीक है। एंड मार्केट आज जैसे क्लोज किया है उसको देख के तो लग रहा है भाई कि ये गैप अप ओपन हो सकता है, ठीक है, ये गैप अप ओपन हो सकता है ऐसा लग रहा है आज जो क्लोज किया है उसको देख के, क्योंकि कैंडल काफ़ी अच्छा बुलिश क्लोज किया है एंड नीचे से कवर अप भी किया है, इसने एक डब्लू पैटर्न बनाया एंड उसके साथ में ऊपर जाके क्लोज किया है। सो डब्लू पैटर्न जो है ना बड़ा वाला, उसका रिटेस्ट एरिया यहाँ पे है, ये जो हाई है ना इसके पास रिटेस्ट एरिया है। अगर ये ऊपर ऊपर जाते समय पहले इस लेवल को रिटेस्ट करके जाता है, ठीक है, कौन सा लेवल twenty two thousand three hundred thirty three का लेवल रहेगा। nifty अगर इस लेवल को रिटेस्ट करके ऊपर जाएगा तो बेहतर रहेगा, फिर हम लोग फिर से एक्सपेक्ट करेंगे ऊपर की साइड के टारगेट्स के लिए। अभी तो ये आज हाई लगा के आया है, twenty two thousand four thirty three का हाई लगाया है, सो उसको twenty two thousand four thirty three फिर से एक्सपेक्ट रखेंगे एंड उसके ऊपर पाँच सौ वगैरह का टारगेट हम nifty के लिए रख सकते हैं, ठीक है। नीचे की साइड अभी ऐसा नहीं है कि नीचे की साइड में नहीं आएगा, इसका कुछ भरोसा नहीं है। कल भी अच्छा खासा गैप अप अगर ओपन खुलता है ना एंड उसके बाद फिर से रेजिस्टेंस बनाता है तो फिर से ये सेलिंग भी कर देगा, मतलब मार्केट आजकल के ट्रेंडिंग है, सो दोनों साइड का मोमेंटम हो रहा है। सो पहले ही किसी एक साइड को लेके होल्ड करके बैठना ठीक नहीं रहेगा, न्यूट्रल होना पड़ेगा एंड कल ओपनिंग के बाद डिसाइड होगा कि मार्केट क्या करना चाहता है। फिलहाल के व्यू से इतना समझ आ रहा है कि मार्केट बुलिश हो रहा है एंड कंटिन्यू उसी ट्रेंड को मार्केट ऊपर की साइड में फिर से कंटिन्यू रखे जा रहा है, ठीक है। अभी मॉर्निंग में nifty में आज सेटअप कहाँ पे बना था, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यह रहता है कि मार्केट जहाँ खुलता है उसके पास अगर मार्केट पहली बार रेजिस्टेंस के पास खुल रहा है, दूसरी बार रेजिस्टेंस लेता है तो उसके साथ में उसका चांसेस रहता है नीचे की साइड में आने का, ठीक है। यहाँ पे मार्केट आके रुक जाता है, लेकिन ये वाले रेंज में मार्केट एक, एक एरिया मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया था, ये डोजी कैंडल के हाई के पास में, तो मैंने कहा कि ये डोजी कैंडल का हाई का इसके ऊपर नहीं जाना चाहिए, मतलब ये इसका एसएल रहता है एंड उसके साथ में जब ये पहली बार सेम लेवल को रिटेस्ट करता है, दूसरी बार भी रिटेस्ट करता है, तो वहाँ पे चांसेस रहते हैं रेड कैंडल क्लोज होने के बाद में। ये जो रेड कैंडल क्लोज होता है ना एक्चुअली इसी के बाद में रहता है कि इसका जो हाई है वो हाई का इसका एसएल बैठता है, इसकी क्लोजिंग के बाद में उसका टारगेट रहता है डाउन साइड में। अभी जो लोग लाइव में पूछते क्या वो लोग ये एनालिसिस का वीडियो नहीं देखते? आप लोगों को यहाँ पे नहीं समझ में आता कि रिटेस्ट पे जो छोटा सा रेड कैंडल बनता है क्लोजिंग वाला, उसकी क्लोजिंग के बाद उसका एंट्री रहता है एंड उसके बाद में वो मोमेंटम फिर कंटिन्यू चलता रहता है नीचे की साइड में, ठीक है। आ, देखो कॉल एंड टिप वगैरह नहीं है, ये कोई सजेशन नहीं है, कुछ भी नहीं है, हम सेबी रजिस्टर्ड नहीं है। ये सिर्फ मैं आपको एक chart reading सिखा रही हूँ कि चार्ट बियरिश कैसे रहता है, कौन सी कैंडल रहती है जो मैटर करती है। अभी इतना अच्छे से ऊपर से नीचे आएगा एंड उसके बाद में अगर वो सेम लेवल को रजिस्टेंस बनाएगा, सेम लेवल को रेजिस्टेंस बनाएगा मल्टीपल टाइम, तो वहाँ से नीचे गिरना, गिरने के चांसेस रहते हैं। अभी यहाँ से भी nifty एक बार ऊपर गया था लेकिन ये सस्टेन नहीं कर पाया, ये सस्टेन नहीं कर पाया एंड ये इतना अच्छा सा बुलिश प्राइस बना के भी नहीं गया था। दोपहर को तो ठीक है कि उसने डब्लू बनाया, डब्लू के साथ में वो ऊपर की साइड में भाग गया, डबल बॉटम बोल सकते, डब्लू बोल सकते, जो भी बोलो, ठीक है, उसके साथ में वो भाग गया।
लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं था, तो डायरेक्टली मार्केट जब ऐसा जाएगा तो वो मूवमेंट सस्टेनेबल नहीं रहता है। फिर से उसके बाद यहाँ पे एक सपोर्ट था, वो सपोर्ट टूटा, उसके बाद में एक एंट्री बना, इसके साथ में बहुत सारे लोगों ने कैप्चर भी किया एंड फिर ट्रेंड को उसने कंटिन्यू किया। ये भी एक काफ़ी अच्छा बड़ा मोमेंटम था जो nifty ने किया, ठीक है, ये कंटिन्यू मूवमेंट किया। एंड उसके बाद में एक डब्लू बनाया इसने, यहाँ पे एक डब्लू बनाया एंड उसके साथ हमें सिर्फ एक इनसाइड कैंडल बनाई, रेजिस्टेंस था ना यहाँ पे, रेजिस्टेंस के पास एक इनसाइड कैंडल बनाई एंड उसके साथ हमें continue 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 rally करके क्लोज किया है, ठीक है। सो अभी nifty ज़्यादा बड़ा गैप अप नहीं होना चाहिए, ज़्यादा बड़ा गैप अप ओपन होता है तो उसके साथ में वो नीचे आने की कोशिश करेगा गैप फिल करने के लिए। अगर ये थोड़ा सा फ्लैट ओपन हो जाता है या पहला कैंडल नीचे आता है twenty two thousand three twenty two के आसपास में या थ्री थर्टी थ्री के आसपास में, तो यहाँ पे बुलिश पैटर्न बनेगा, तो ये इस ट्रेंड को कंटिन्यू रख सकता है, ठीक है। मार्केट जब भी ऊपर जाता है ना तो मार्केट नीचे आके ऊपर की साइड में जाता है, लेकिन ये ज़्यादा ही नीचे आता है, ज़्यादा ही ऊपर जा रहा है because of election, ठीक है, इसलिए इतना वोलेटिलिटी ज़्यादा है। nifty बैंक का जो nifty बैंक का जो डे का कैंडल है वो भी वही बना है, एक हैमर कैंडल फिर से वो बन गया है, वो भी वही कोशिश कर रहा है। फिर ये वाली जो कैंडल है ये वो न्यूज़ वाला कैंडल है, इसके ये भी न्यूज़ वाला कैंडल अपना सपोर्ट के पास में ही बना है, प्रीवियस सपोर्ट के पास में। आज काफ़ी नीचे रह रहा था तो लग रहा था कि ऐसा रिटेस्ट भी हो सकता है नीचे अगर सपोर्ट तोड़ा तो, लेकिन फिर से सपोर्ट तोड़ने से पहले ही कैंडल रिवर्सल मार गई, अभी ऊपर जाके इसने क्लोज किया है। मतलब इसका क्या चांसेस हो जाएगा, इसका टारगेट क्या हो जाएगा? nifty बैंक का जो टारगेट निकल के आ रहा है ना ऊपर की साइड में, वो है forty eight thousand two hundred sixty के पास में। 48,260 याद रखना, ये nifty बैंक का टारगेट है। अगर कल इसी के पास में ओपन हो जाता है तो उसके बाद हमें थोड़ा सा नीचे आएगा, उसके बाद में फिर से बुलिश प्राइस बना के ऊपर की साइड में जाना चाहिए, या फिर बियरिश रहता है तो वो थोड़ा सा नीचे अच्छा भी आ सकता है। देखो भाई मार्केट दोनों साइड के मोमेंटम कर रहा है, वोलाटाइल काफ़ी ज़्यादा है, इसमें न्यूट्रल होकर बैठने में ही फायदा है। ओपनिंग के बाद बिल्कुल न्यूट्रल होकर बैठना है एंड उसके बाद हमें डायरेक्शन डिसाइड होगा, जिस भी साइड में मार्केट को जाना होगा उस साइड का प्राइस क्रिएट होने देना पहले, जल्दबाजी मत करना। nifty बैंक में टारगेट के तौर पर देखा जाए ऊपर की साइड में तो 48,200 है, 48,200 के बाद 48,655 है, ये उसके लिए टारगेट है। आज इसने भी एक अच्छा खासा डब्लू पैटर्न बनाया था, इसने भी एक डब्लू पैटर्न बनाया था, लेकिन हमारा बहुत हो गया था आज दिन भर, तो इसीलिए हमने सोचा कि जाने दो, ये डब्लू पैटर्न भी बन रहा है। मुझे भी दिख रहा था कि यहाँ पे एक इनसाइड कैंडल भी बनाया है, ब्रेकआउट कर रहा है, मतलब ये यहाँ तक जा सकता है, ये एक्सपेक्टेड था। मैंने आपको बोला भी था लाइव में कि यहाँ तक जा सकता है, लेकिन ये कंटिन्यू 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 जाता ही गया, जाता ही गया एंड एक भी कैंडल, एक भी कैंडल अपना प्रीवियस कैंडल का लो ब्रेक नहीं कर रही थी, इवन अ सिंगल कैंडल अपना प्रीवियस कैंडल का लो ब्रेक नहीं कर पा रहा था। इसको ही कंटिन्यूएशन बोलते हैं कि ट्रेंड का कंटिन्यू हो रहा है वन वे। सो ऐसा जब कंटिन्यू होता है ट्रेंड तो उसमें कैसे एग्जिट कर, मतलब कहाँ तक समझे कि जाएगा, जब तक कैंडल अपना प्रीवियस कैंडल का लो नहीं ब्रेक कर देती ना तब तक इसको चलने देना होता है, अगर कोई करता भी है तो। फिर ये तो वन वे मूवमेंट हो गया, लगभग डब्लू बना के दो ढाई बजे के आसपास से कंटिन्यू इसने बाइंग किया है। सो इसका जो इसका जो रेजिस्टेंस था forty seven thousand nine fifty five का, forty seven thousand nine fifty five का इसके पास रेजिस्टेंस है, ठीक है।
ये वाला जो प्रीवियस हाई है एक सपोर्ट है, ये वाला जो प्रीवियस हाई था वो एक सपोर्ट था, उसको तोड़ दिया, उसी के नीचे डब्लू बना के ऊपर की साइड में चला गया। 47,955 एक रेजिस्टेंस लेवल है, उसके पास में अभी फिर से जाके खड़ा है, फिर से अपने रेजिस्टेंस के पास में जाके खड़ा है। सो कल ये अगर ऊपर जाता है तो बेस्ट रहेगा, जाना चाहिए फिर ऊपर, तो हम इसके लिए 48,200 वगैरह, फिर उसके लिए 400 वगैरह ये टारगेट रखते जाएंगे। एंड ये क्या लो है, इसका टारगेट ये टारगेट ज़्यादा रहेगा 48,666, 48,666 ये टारगेट nifty बैंक के लिए ऊपर हो जाएगा। लेकिन उससे पहले अगर 200-300 पॉइंट नीचे आता है उसके बाद जाता है तो उसके लिए हम लोगों को न्यूट्रल रहना पड़ेगा, क्योंकि इंट्राडे में अगले 10 मिनट में क्या होगा वो जानने वाले हम लोग हैं, ठीक है। सो न्यूट्रल रह के रहो पहले तो, मार्केट में वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है because of election, so be careful. And आज का अगर इसमें ट्रेड देखें तो इसमें मतलब इसमें अगर व्यू देखें कि price action के हिसाब से इसमें कहाँ पे बनता है, इसमें भी सेम, इसमें भी क्या हुआ था, यहाँ पे ब्रेकडाउन किया, सपोर्ट का ब्रेकडाउन किया, पहली बार रेजिस्टेंस लिया, दूसरी बार फिर से कैंडल ने हाई हाई स्पाइक मारने का कोशिश किया, लेकिन प्रीवियस हाई नहीं निकल पाया, फिर उसके बाद रेड कैंडल क्लोजिंग हो गया। तो यहाँ पे जब रेड कैंडल क्लोज हुआ ना, तब मैं आपको बोल रही थी कि ये सपोर्ट अब टूटना चाहिए। ये रेड कैंडल ने जो क्लोज किया ना, तो उसके क्लोजिंग के बाद ही डायरेक्टली ये हो जाता है रिस्क के साथ में, इसके हाई के एसएल के साथ में जो कैंडल क्लोज करती ना उसी के हाई के एसएल के साथ में। यहाँ पे मैं आपको बोल भी रही थी कि सपोर्ट टूटना चाहिए, सपोर्ट टूटना चाहिए, सपोर्ट टूटना चाहिए, क्योंकि ये रेड कैंडल भी काफ़ी अच्छा है एंड ये ब्रेकडाउन भी कर चुका है। तो उसके साथ में कंटिन्यू इसने मोमेंटम किया, यहाँ पे फिर से एक मोमेंट पकड़ में आया, यहाँ से फिर से एक मोमेंटम पकड़ में आया, ये डोजी कैंडल के बाद हमें सपोर्ट तोड़ दिया, तो ये कहाँ आएगा, फिर से पूरा रेंज में आ जाएगा या मोमेंट को खत्म कर दिया। एंड 46,000, 47,355 का लेवल लास्ट होना चाहिए, 344 का लेवल, एंड उसने लास्ट किया था, इस लेवल को लास्ट किया था 344 के लेवल को, एंड वहां पे सपोर्ट बना के ऊपर की साइड में ये भी डब्लू बना के ऊपर की साइड में गया है। सो कल गैप अप ओपन होने की प्रोबेबिलिटी है एंड आज ज़्यादा मार्केट ने मोमेंटम किया है, सो कल साइडवेज भी रहता है, तो शांति रखना पड़ेगा जब तक कोई अच्छा सा प्राइस क्रिएट नहीं हो जाता। ओके, सो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys, जय हिंद, राधे राधे।